Hello friends, welcome back to my channel Golu ki Saoji Rasoi. आज हम बनाने वाले हैं उपवास वाली एक नई डिश। इसमें ना हम आलू यूज़ करने वाले हैं, ना ही ज़्यादा तेल। एकदम कम तेल में बनने वाली स्वादिष्ट ऐसी उपवास वाली एक रेसिपी आज हम बनाने वाले हैं। तो चलो बनाते हैं। मैंने आधा कटोरी मूंगफली ली हुई है, जो कि रोस्ट करनी है। एकदम धीमे आंच पे इस पर इसको रोस्ट करना, तो ये छिलके अपने आप निकल जाएंगे। ये देखो, ये छिलके निकलना चालू हो गया, मतलब ये रोस्ट हो चुके हैं। ज़्यादा नहीं भूनना है, नहीं तो जल जाएगा। वो साफ करके अब हम इसको डालेंगे मिक्सर के पॉट में। इसके साथ मैं यहाँ पे डालने वाली हूँ चार हरी मिर्च, जो कि मूंगफली के दाने के साथ ही हम बारीक करेंगे, लेकिन इसको एकदम बारीक पेस्ट नहीं करनी है, दानेदार ही उसको ग्राइंड करना है। ये हम निकाल लेंगे एक मिक्सिंग बॉल में। ये मैंने sabudana रात में भिगो के रख दिया था। मैंने एक कटोरी sabudana लिया हुआ है और वो रात में भिगोने के लिए रख दिया था, वो अभी अच्छे से भीग चुका है। अभी इसको भी हम मिक्सर में घुमा लेंगे, लेकिन इसका भी एकदम बारीक पेस्ट नहीं करना है, थोड़ा उसमें भी जाड़ सर ही रखना है। वो अब हम निकाल लेंगे, मूंगफली वाले पॉट में ही हम वो डाल देंगे। अब मैं डाल रही हूँ इसमें स्वादानुसार नमक। मैंने यहाँ पे सेंधा नमक यूज़ किया हुआ है। इसके साथ डाल रही हूँ एक चम्मच शक्कर। यहाँ पे हम दही का उपयोग नहीं करेंगे। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ एक चम्मच नींबू का रस, उससे इसकी टेस्ट थोड़ी अलग आएगी। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखो, ये ऐसे मिक्स अच्छे से हो चुका है। हाथ में जो चिपका हुआ है वो हम चम्मच से निकाल लेंगे। मैंने गैस पे एक पैन रखा हुआ है। हम हाथों को अच्छे से तेल लगा लेंगे और एक थोड़ा सा पीठ लेके उसको बॉल के जैसे ये बना लेंगे और उसको थोड़ा सा प्रेस करके उसको देंगे वड़े का आकार, और वो जितना पतला हो सकता है उतना पतला करेंगे।
ये देखो, अब मैं पैन में सिर्फ दो चम्मच तेल डाल रही हूँ। आप घी का भी उपयोग कर सकते हैं। इसमें मैं डाल रही हूँ वड़े। अगर आप ये डीप फ्राई करोगे तो ये तेल में पूरा फूट जाएगा, इसलिए इसको शैलो फ्राई ही करना है। अब इसको हम ढक्कन डाल के पाँच मिनट तक के पकाएंगे। देखो पाँच मिनट हो चुके हैं, एक साइड से वो पक चुके हैं। अब हम उनको पलटा देंगे। ये देखो, ये पूरे वड़े अच्छे तरह से एक साइड से पक चुके हैं। अब हमने इसको पलटा दिया है। अब पलटने के बाद इसमें फिर से हम दो चम्मच तेल डाल देंगे ताकि वड़े दूसरे साइड से भी अच्छे से पक जाए। और इसको भी हम तीन मिनट तक के पकने देंगे। ये देखो, वड़े अच्छे से नीचे से ऊपर से क्रिस्पी दिख रहे हैं, अच्छे से पक चुके हैं। जिनको आलू नहीं खाना होता है उनके लिए ये अच्छा है और बहुत जल्दी भी बन जाता है और इसकी टेस्ट भी अच्छी आती है। ये देखो, ये बन गए हमारे उपवास वाले वड़े। देखो कितने मस्त दिख रहे हैं, पूरे पक चुके हैं। मैंने इसमें ना आलू यूज़ किया हुआ है, ना कोई आटा यूज़ किया हुआ है। उपवास वाला कोई भी आटा मैंने इसमें नहीं डाला है, सिर्फ शेंगदाने और sabudana से बनाया हुआ है। देखो ये अंदर से भी अच्छे से पक चुके हैं। और अब इनको हम खाएंगे दही के साथ। दही के साथ इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आती है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। Thank you.